Hey guys, what's up? This is me, SK and you're watching Russelland दोस्तों कल हमें AEW का पेपर व्यू Double or Nothing 2021 देखने को मिलने वाला है और दोस्तों हमारे चैनल पर ये AEW Double or Nothing से पहले आखरी वीडियो होने वाली है दोस्तों कल हमें Sting का मैच देखने को मिलने वाला है और मैच से पहले Sting ने आखर क्या बोला और AEW World Championship के मैच के रिगार्डिंग एक काफी बड़ी अपडेट सामने निकल कर आई है और दोस्तों साथ इसाथ हम कल होने वाले सभी मैचेस की बेटिंग ओर्ड्स के बारे में बात करने वाले है कि AEW World Championship में होने वाले मैचेस के बेटिंग ओर्ड्स क्या है और उनके हिसाब से में कौन जित्तवा दिखाई देने वाला है तो ये वीडियो होने वाली है लास्ट मिट अपडेट वीडियो सो दोस्तो वीडियो काफी दा इंटरस्टिंग होने वाली है वीडियो को लास्ट सक जिर देखना सो लेट्स बिगिन दोस्तो अभी एक इंटर्वे के दोरान टोनी खान ने AEW Double or Nothing 2021 के रिगार्डिंग काफी सारी बाते की जहाँ पर पहले उन्होंने बताया कि हमें फूल क्राउड देखने को मिलने वाला है Double or Nothing पेपर वीव के अंदर जैसे हमें इस अफते डाइनामायट सो पर फूल क्राउड देखने को मिलने वाला है साती सात उस इंटर्वे के दोरान टोनी खान ने डोक्टर बिट बेकर वर्सिस हिकारुशिडा के मैश के बारे में भी बात की जहाँ पर टोनी खान ने बोला कि हिकारुशिडा काफी अच्छी चेंपियन है और उन्होंने पिछले साल डबल और नथिंग में नाइला रोस को हरा कर चेंपियन सिप जीती थी और उस टाइम बे का मैश देखने को मिलने वाला है और दोस्तों नेक्स मैश जिसके बारे में टोनी खान ने बात की वो है कोडी रोड्स वर्सिस एंटोनी ओगोगो का जहां पर टोनी खान ने बताया कि मैं कोडी रोड्स के द्वारा ही एंटोनी ओगोगो से मिला था वो ही ओगोगो को मेरे पास लाया था और उसके बाद मैंने उसको AWK ले साइन कर लिया और उन्होंने ये भी बताया कि एंटोनी ओगोगो को क्यूटी मारसल और कोडी रोड्स ये दोनों मिलकर ट्रेनिंग दे रहे थे प्रो रेस्लिंग की और टोनी खान ने ये भी बोला कि क्यूटी मार्सल ने अपने जहरीले दिमाग से काफी सारे स्टुडेंट्स को मैन्यूपिलेट कर दिया और उनको कोडी रोड्स के खिलाफ कर दिया और उनमें सबसे बड़ा नाम एंटोनी ओगोगो का है और कल हमें इन कमाल की टेग टीम है और वो काफी कमाल के चैंपियन भी है और हमें जोन मोक्सले और एडी किंग्स्टन की हिस्ट्री पता है जहां पर हमें फुल गेर के अंदर एडी किंग्शन वर्सिस जोन मोक्सले का काफी कमाल का मैस देखने को मिला था लेकिन अब ये दोनों सेम बोला कि वो इस मैच के लिए काफी ज़्यादा एक्साइटिड है सो दोस्तो ये सब बोला टोनी खान ने अपने इंटर्विव के दोरान अब बात करते हैं नेक्स्ट थिंग के बारे में जहाँ पर इस्टिंग एंड आर्बिलेन वर्शिज स्कोर्पियो स्काई एंड इथन पेज का मैच देखने को मिलने वाला है डबल और नथिंग के अंदर और दोस्तो अभी हाली में इस्टिंग ने एक इंटर्विव के दोरान बताया है कि वो काफी दर नर्वस है इस मैच से और वो पहले जैसे रीकवर नहीं होते जैसे वो पहले हुआ करते थे और जब पहले जल्दी रीकवर हो जाते थे लेकिन अब उनको नहीं पता कितना टाइम लगता है रीकवर होने में और इस्टिंग ने ये बोला कि वो काफी दर नर्वस है क्योंकि अब वो काफी समय बाद लाइव ओडियंस के सामने अपना इन रिंग रिटन करने वाले हैं और उनक पाद इस्टिंग ने काफी इंटरस्टिंग ठिझे रिवेल की हैं सो दोस्त तो अब बात करते हैं नेक्स्ट ठिंग के वारे में जहांपर हमें कल हिकारु शिडा और डॉक्टर बिट बेकर का मैच देखने को मिलने वाला है और हिकारुशिडा ने काफी बड़ा स्टेटमेंट दिया है डॉक्टर बिट बेकर को मैच से पहले में हिकारुशिडा की तरफ से एक ट्वीट देखने को मिलता है जहाँ पर वो बोलती है सी यू टुमोरो डल्टी मोरोन डंब एस डॉक्टर बिट बेकर और दोस्तो यहाँ पर उन्होंने डॉक्टर बिट बेकर को काफी कुछ बोल दिया है तो अब बात करते हैं कल होने वाले डवल नथिंग के सभी मैच इस की बैटिंग ओर्ट के बारे में दोस्तो सबसे पहले हम मीरो वर्सिस लेंस आर्चर के मैच के बारे में बात करते हैं जो कि हमें TNT Championship के लिए देखने को मिलने वाला है और मीरो और लेंस आर्चर के मैच की बैटिंग ओर्ट में काफी बड़ा डिफ्रेंस है जिस डिफ्रेंस से मीरो आसानी से इस मैच में जीट जाएंगे और वो अपनी TNT Championship को रिटेन कर लेंगे दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में जो कि हमें Adam Hangman Page वर्सिस ब्राइन केज का देखने को मिलने वाला है और बैटिंग ओर्स के हिसाब से हमें इस मैच में Adam Hangman Page जीते वे दिखाई देने वाले हैं दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में जो कि हमें Sting and Darbylon वर्सिस Scorpio Sky और Ethan Page और दोस्तो बैटिंग ओर्स के हिसाब से हमें इस मैच में Sting and Darbylon जीते वे दिखाई देने वाले हैं और इस मैच में मुझे भी लगता है कि हमें Sting and Darbylon ही जीते वे दिखाई देने वाले हैं दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में जो कि हमें Antony Ogogo vs Cody Rhodes का देखने को मिलने वाला है और दोस्तो इस मैच में मेरी प्रिडिक्सन्स थी कि हमें इस मैच में Cody Rhodes जीते वे दिखाई देने वाले हैं लेकिन बैटिंग ओर्स के हिसाब से हमें इस मैच में Antony Ogogo जीते वे दिखाई देंगे सो दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में जो कि हमें AEW World Tag Team Championship के लिए देखने को मिलने वाला है Young Bucks vs John Moxley and Eddie Kingston का और अगर मैं इस मैच में Betting Oats के बारे में बात करूँ तो हमें Betting Oats के हिसाब से इस मैच में Young Bucks जीते वे दिखाई देंगे और वो अपनी AEW World Tag Team Championship को Retain कर लेंगे लेकिन दोस्तो मैं अपनी Predictions के बारे में बात करूँ तो मुझे लगता है कि कल हमें इस मैच में टाइटल चेंज देखने को मिलेगा और Eddie Kingston and John Moxley Young Bucks को हराकर New Tag Team Champions बन जाएंगे दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में जो कि हमें Dr. Bit Baker vs. Hikaru Shida का मैच देखने को मिलने वाला है AEW Women's Championship के लिए और इस मैच में बेटिंग ओर्ट्स के इसाब से हमें बिट बेकर जीते वे दिखाई देंगी और वो हमारी New AEW Women's Champion बन जाएंगी दोस्तो मुझे भी ऐसा ही लगता है कि कल हमें इस मैच में Dr. Bit Baker जीते वे दिखाई देने वाली है दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स मैच के बारे में यानि की ट्रीपल थर्ट मैच जो कि हमें AEW World Championship के लिए देखने को मिलने वाला है Can Umeaga vs. Park vs. Orange Cassidy का और दोस्तो अगर मैं इस मैच में बेटिंग ओर्ट के हिसाब से बात करूँ तो बेटिंग ओर्ट के हिसाब से हमें इस मैच में केन Umeaga जीते वे दिखाई देने वाले हैं और वो अपनी AEW World Championship को रिटेन कर लेंगे दोस्तो अब बात करते हैं नेक्स्ट मैच के बारे में जो कि हमें किसीनो बेटल ओर्ट मैच देखने को मिलने वाला है और दोस्तो बेटिंग ओर्ट के हिसाब से हमें इस मैच में क्रिस्चन के जीते वे दिखाई देने वाले हैं और दोस्तो अगर हमें Christian Cage जीत्ते वे दिखाई देते हैं तो हमें Christian Cage वर्सिस Kenny Omega का मैच देखने को मिलेगा AEW World Championship के लिए दोस्तो Christian Cage के बाद नाम आता है Penta का जो कि हमें किसीनो Battle Well मैच जीत्ते वे दिखाई दे सकते हैं दोस्तो अब बात करते अपने Last Match के बारे में जो कि हमें Inner Circle versus Pinnacle का मैच देखने को मिलने वाला है Stadium Stamped Match और दोस्तो बेटिंग ओर्ट्स के हिसाब से दोनों ही टीमों के चांसिस इक्वल है दोनों ही टीमों के बेटिंग ओर्ट्स इक्वल है 50-50 बेटिंग ओर्ट्स के हिसाब स से तो हमें इस मैच का कोई भी विनर देखने को नहीं मिलने वाला लेकिन दोस्तो अगर मैं इस मैच में प्रेडिक्शन की बात करूँ तो इस मैच में Inner Circle जीत्ती वी दिखाई देंगी और हमें Inner Circle और Pinnacle के मैच में एक सरप्राइसिंग देखने को मिल सकती है जहाँ पर हमे माइक टैसन इस मैच में इंटरफेर करते वे दिखाई दे सकते हैं जहाँ पर हमें हैल्प करते वे दिखाई दे Inner Circle की और माइक टैसन की हैल्प से हमें Inner Circle इस मैच में जीत्ती वे दिखाई दे तो दोस्तो आप लोग भी कोमेंट करकर अपने प्रेडिक्शन जोरू बताना AEW Double or Nothing की कि आप लोगों की प्रेडिक्शन क्या है तो दोस्तो अगर आप लोग को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आपने चनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मिलते आप से एक और ऐसी इंटरस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाए